I am doctor Pankaj और आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि महाराष्ट्र के जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस हैं वहाँ पर फ़ी और बॉन्ड का क्या स्ट्रक्चर है। तो देखिए, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो हमारी वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए और इसको शेयर कीजिए और हमारे इस यूट्यूब चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। हमारा एक फेसबुक पे ग्रुप है NEET UG GURU के नाम से, आप चाहें तो उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं for latest information and MCQs. तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। तो देखिए, जो इसमें हम हमारे इस वीडियो में जो पहला कॉलेज है वो है आपका टोपीवाला नेशनल मेडिकल कॉलेज, जिसको हम लोग टीएनएमसी मुंबई के नाम से जानते हैं। काफ़ी पुराना और अच्छा कॉलेज है और यहाँ जो सालाना फीस है वो लगभग एक लाख तीन हज़ार तीन सौ रुपये है और एडमिशन के समय आपको एक लाख तीन हज़ार तीन सौ रुपये पूरे कॉलेज को पे करने होंगे। आपका नेक्स्ट मेडिकल कॉलेज है Seth GS medical college and KEM hospital Mumbai, जो कि पारेल मुंबई में है और बहुत ही फेमस मेडिकल कॉलेज है और केईएम हॉस्पिटल आप सभी लोग जानते हैं कि काफ़ी फेमस है बॉम्बे का। यहाँ जो लगभग सालाना फीस है एक लाख बारह हज़ार छः सौ पंद्रह रुपये है और एडमिशन के समय आपको एक लाख बारह हज़ार छः सौ पंद्रह रुपये पूरे कॉलेज को पे करने पड़ते हैं। नेक्स्ट कॉलेज है हमारा Lokmanya Tilak municipal medical college Sion Mumbai. ये भी एक बहुत ही अच्छा और पुराना कॉलेज है जिसको हम लोग एलटीएमसी के नाम से जानते हैं और यहाँ की जो सालाना फीस है लगभग एक लाख सात हज़ार तीन सौ तीस रुपये है और आपको एडमिशन के समय भी पूरे एक लाख सात हज़ार तीन सौ तीस रुपये कॉलेज को पे करने पड़ते हैं। नेक्स्ट मेडिकल कॉलेज है grant grant government medical college Mumbai. ये मुंबई में है और बहुत ही पुराना और फेमस कॉलेज है। यहाँ जो सालाना फीस है लगभग एक लाख ग्यारह हज़ार पाँच सौ इकसठ रुपये है और एडमिशन के समय आपको एक लाख सात हज़ार पाँच सौ इकसठ रुपये कॉलेज को पे करने पड़ते हैं। अगला कॉलेज है आपका हिंदू हृदय सम्राट बाला साहब ठाकरे मेडिकल कॉलेज मुंबई। ये कॉलेज मुंबई में है। ये पहले वाले कॉलेज से थोड़ा सा नया है और यहाँ जो फी है लगभग एक लाख तेरह हज़ार नब्बे रुपये है और एडमिशन के भी समय आपको एक लाख तेरह हज़ार नब्बे रुपये पूरे कॉलेज को पे करने पड़ते हैं। आपका नेक्स्ट मेडिकल कॉलेज है Rajiv Gandhi medical college and Chhatrapati Shivaji Maharaj hospital Thane. ये थाने में है और यहाँ जो सालाना फीस है लगभग ninety eight thousand seventy rupees है और एडमिशन के समय आपको one lakh three thousand six hundred ninety rupees college को पे करने पड़ते हैं। नेक्स्ट मेडिकल कॉलेज है BJ government medical college Pune. ये पुणे में है और काफ़ी पुराना और फेमस मेडिकल कॉलेज है पुणे का। यहाँ जो सालाना फीस है लगभग one lakh four thousand four hundred rupees है और एडमिशन के समय आपको one lakh four thousand four hundred rupees college को पूरे पे करने पड़ते हैं। Next medical college is doctor V M government medical college Solapur. ये सोलापुर में है और ये भी एक पुराना मेडिकल कॉलेज है, काफ़ी फेमस है। I think nineteen seventy three में इसकी शुरुआत हुई थी, अगर मैं गलत नहीं हो सकता, मैं गलत भी हूँ। और यहाँ की जो सालाना फीस है लगभग ninety four thousand four hundred rupees है और एडमिशन के समय आपको पूरे one lakh eleven thousand four fifty rupees college को पे करने पड़ते हैं। आपका नेक्स्ट मेडिकल कॉलेज है Doctor Shankar Rao Chavan government medical college Nanded, ये नांदेड़ सिटी में है और यहाँ जो सालाना फीस है वो लगभग एक लाख नौ हज़ार दो सौ दस रुपये है और एडमिशन के समय आपको एक लाख नौ हज़ार दो सौ दस रुपये कॉलेज को पूरे पे करने पड़ते हैं। Next medical college is government medical college Gondia, ये गोंडिया सिटी में है और यहाँ जो सालाना फीस है लगभग नौ हज़ार sorry ninety six thousand one hundred rupees है और एडमिशन के समय आपको ninety six thousand one hundred rupees पूरे कॉलेज को पे करने पड़ते हैं। नेक्स्ट मेडिकल कॉलेज है गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज अकोला, ये अकोला सिटी में है और यहाँ जो सालाना फीस है लगभग ninety nine thousand four hundred rupees है और एडमिशन के समय आपको seventeen thousand eight hundred rupees college को पे करने पड़ते हैं। देखिए ये जो डेटा है ना ये एम सी एम सी सी की साइट से लिया है और मुझे यहाँ पे थोड़ा सा डाउट है, एक्चुअली एमसीसी की साइट पे यही लिखा था सत्रह हज़ार आठ सौ, पर मुझे डाउट है कि ये शायद एक lakh seven seven thousand eight hundred हो सकता है, शायद वहाँ पे मिसप्रिंट होगा, क्योंकि यहाँ पे किसी भी मेडिकल कॉलेज की जो एडमिशन फ़ी इतनी कम इतनी कम नहीं है सत्रह हज़ार आठ सौ, तो हो सकता है ये मिसप्रिंट हुआ हो, तो इसको आप एक बार कॉलेज की वेबसाइट से या कॉलेज फ़ोन करके कंफर्म कर लीजिएगा। Next medical college is government medical college Latur, ये लातूर में है और यहाँ जो सालाना फीस है लगभग एक लाख ग्यारह हज़ार चार सौ तीस रुपये है और एडमिशन के समय आपको एक लाख ग्यारह हज़ार चार सौ तीस रुपये पूरे कॉलेज को पे करने पड़ते हैं। अगला कॉलेज है गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज मिराज, ये मिराज में है और यहाँ जो सालाना फीस है लगभग एक लाख सात हज़ार रुपये है और एडमिशन के समय आपको एक लाख सात हज़ार रुपये पूरे कॉलेज को पे करने पड़ते हैं। Next medical college is government medical college Chandrapur, ये चंद्रपुर सिटी में है और यहाँ जो सालाना फीस है लगभग ninety four thousand four hundred rupees है और एडमिशन के समय आपको एक लाख पंद्रह हज़ार चार सौ रुपये कॉलेज को पे करने पड़ते हैं। Next medical college is government medical college Nagpur, ये भी एक अच्छा गवर्नमेंट कॉलेज है, काफ़ी पुराना है, जो कि नागपुर सिटी में है और यहाँ जो सालाना फीस है लगभग ninety nine thousand three hundred rupees है और एडमिशन के समय यहाँ पे देखिए, यहाँ भी मुझे लगता है वही गलती हुई है, एमसीसी की साइट पे दिया है कि एडमिशन के समय आपको पंद्रह सौ रुपये देने होते हैं, पर ऐसा कभी नहीं होगा, ये पक्का यहाँ पे मिसप्रिंट हुआ है, ज़रूर यहाँ की फ़ी कुछ अलग रही होगी, तो आप इसको एक बार प्लीज़ कंफर्म कर लीजिए कॉलेज फ़ोन करके, क्योंकि मैंने कॉलेज की वेबसाइट पे भी चेक किया था, वहाँ से भी मुझे कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाई थी। पक्का ये जो फ़ी है ये आ, कुछ एक लाख कुछ करके होगी मेरे ख्याल से। तो नेक्स्ट मेडिकल कॉलेज देखते हैं, that is your Indira Gandhi government medical college Nagpur, ये भी नागपुर के अंदर है। नागपुर सिटी में दो कॉलेज हैं, एक तो GMC Nagpur और दूसरा Indira Gandhi government medical college Nagpur, ठीक है। तो यहाँ जो सालाना फीस है लगभग ninety four thousand four hundred rupees है और एडमिशन के समय आपको one lakh thirteen thousand one hundred sixty rupees college को पे करने पड़ते हैं। Next medical college is government medical college Aurangabad, ये औरंगाबाद सिटी में है और यहाँ जो सालाना फीस है लगभग one lakh seven thousand seven hundred ten rupees है और एडमिशन के समय भी आपको one lakh seven thousand seven hundred ten rupees college को पे करने पड़ते हैं।
नेक्स्ट कॉलेज आपका Rajashri Chhatrapati Chhatrapati Shahu ji Shahu Maharaj government medical college Kolhapur, ये कोल्हापुर सिटी के अंदर है और यहाँ जो सालाना फीस है लगभग 94,400 रुपीज़ है और एडमिशन के समय आपको one lakh eight thousand four hundred rupees college को पे करने पड़ते हैं। Next medical colleges Shri Vasant Rao Naik government medical college Yavatmal, ये यावतमल के अंदर है जो यावतमल सिटी है और इसकी जो सालाना फीस है लगभग one lakh eleven thousand nine hundred rupees है और एडमिशन के समय आपको one lakh eleven thousand nine hundred rupees पूरे कॉलेज को पे करने पड़ते हैं। अगला कॉलेज है Shri Bhau Saheb higher government medical college Dhule, ये धुले में है और इसकी जो सालाना फीस है लगभग ninety four thousand four hundred rupees है और एडमिशन के समय आपको one lakh eleven thousand seven hundred rupees college को पे करने पड़ते हैं। Next college is Swami Ramanand Teerth rural government medical college Ambajogai, ये अंबाजोगी में है और यहाँ जो सालाना फीस है लगभग one lakh thirteen thousand six hundred ninety five rupees है और एडमिशन के समय भी आपको one lakh thirteen thousand six hundred ninety five rupees पूरे कॉलेज को पे करने पड़ते हैं। Next medical college is All India Institute of Medical Sciences, that is your AIIMS, ये नागपुर में है, एम्स नागपुर के नाम से हम लोग इसको जानते हैं और यहाँ जो एनुअल फी है काफ़ी कम है, जैसा कि हर एम्स में होती है one thousand six hundred twenty eight rupees और एडमिशन के समय आपको five thousand eight hundred fifty six rupees college को पे करने पड़ते हैं। तो देखिए एम्स तो कहीं भी हो, एम्स की फ़ीस जो होती है अक्सर काफ़ी कम ही होती है, हमेशा एक या दो हज़ार से ज़्यादा कहीं भी नहीं होती है, इसीलिए एम्स काफ़ी सस्ता कॉलेज में माना जाता है। Next college is armed force medical college Pune. देखिए मैंने काफ़ी ट्राई किया कॉलेज की वेबसाइट से भी, पर मुझे इसकी एनुअल फ़ी के बारे में तो पता नहीं लग पाया। पर हाँ, मैं आप लोग को इतना बता दूं कि आर्म्ड फोर्स मेडिकल कॉलेज, जिसको आप AFMC Pune के नाम से जानते हैं, उसकी फ़ी काफ़ी ही कम होती है। इवन हम लोगों के टाइम भी आज से चौदह पंद्रह साल पहले मात्र दो सौ या ढाई सौ रुपये पर ईयर हुआ करती थी। तो इवन इस कॉलेज में क्या होता है ना, आर्म फोर्स मेडिकल कॉलेज में आपको उल्टा पैसा दिया जाता है, जैसे कि हेयर कटिंग का पैसा और आपको किसी घर जाने के लिए ट्रेन का टिकट का पैसा, वो सब आर्म फोर्स मेडिकल कॉलेज में स्टूडेंट्स को दिया जाता है। इसको कॉलेज ड्रेस का पैसा सब कुछ दिया जाता है। आर्म फोर्स मेडिकल कॉलेज के बारे में एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं, जब आप यहाँ पे एडमिशन लेंगे तो आपको या सॉरी आपके पेरेंट्स को थर्टी लाख रुपीज़ का एक बॉन्ड साइन करना पड़ेगा। ओके, तो वो बॉन्ड है क्या कि अगर आप AFMC में एडमिशन ले लेते हैं और एडमिशन के सात दिन के बाद अगर आप रिजाइन करते हैं, और वो सात दिन कब काउंट होंगे, जब आपने एडमिशन लिया है तो सातवें दिन के फोर पी एम, मतलब सातवें दिन के चार बजे के बाद अगर आप रिजाइन करते हैं तो आपको ये पूरा तीस लाख रुपए कॉलेज को पे करना पड़ेगा। अगर आप सात दिन से पहले, मतलब सातवें दिन के चार बजे से पहले रिजाइन करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई पैसा नहीं देना होगा। मगर आप अगर सात दिन के बाद, सातवें दिन के या फिर सातवें दिन चार बजे के बाद अगर रिजाइन करते हैं तो आपको तीस लाख रुपए कॉलेज को पे करने पड़ेंगे। ये बहुत एक इंपॉर्टेंट बॉन्ड है, आप सबको पता होना चाहिए।
Next medical colleges government medical college Nandurbar, ये नंदुरबार सिटी में है और यहाँ जो सालाना फीस है वो लगभग ninety four thousand four hundred rupees है और जो एडमिशन के समय आपको one lakh six thousand seven hundred rupees college को पे करने होंगे। Next college is government medical college and hospital Baramati, ये बारामती में है और यहाँ भी जो सालाना फीस है लगभग ninety four thousand four hundred rupees है और एडमिशन के समय आपको one lakh four thousand four hundred rupees college को पे करने होंगे। Next medical college government medical college Jalgaon, ये जलगांव में है और यहाँ जो सालाना फीस है ninety four thousand four hundred rupees है और एडमिशन के समय आपको one lakh eight thousand four hundred rupees college को पे करने होंगे। तो यहाँ तक हमारा जो है कि कॉलेज की जो इन्फॉर्मेशन थी सारी सारी जो खत्म होगी। ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से 26 गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज हैं पूरे महाराष्ट्र के अंदर, जो कि एक्चुअली काफ़ी बड़ा कॉलेज, काफ़ी बड़ा स्टेट है और नंबर ऑफ कॉलेजेस वहाँ ज़्यादा हैं। ठीक है, अब हम थोड़ा बॉन्ड डिस्कस कर लेते हैं। देखिए महाराष्ट्र में अगर आप MBBS करते हैं ना, तो MBBS करने के बाद आपको या तो एक साल गवर्नमेंट सर्विस करनी पड़ेगी वहाँ पे, मतलब गवर्नमेंट जहाँ पे भी आपको पोस्टिंग देगी वहाँ पे आपको काम करना होगा। अदरवाइज अगर आप इस नहीं करते हैं तो आपको टेन लाख रुपीज़ वहाँ की गवर्नमेंट को पे करने पड़ेंगे। ओके, तो या तो वन, वन ईयर सर्विस कर लीजिए, नहीं तो टेन लाख रुपीज़ दे दीजिए। अच्छा, एक और बात है, अगर आप फाइनल राउंड ऑफ काउंसलिंग के बाद अगर आप रिजाइन करते हैं, मतलब MBBS की सीट ज्वाइन करने के बाद अगर छोड़ते हैं, मतलब कि उनकी MBBS की सीट को आप ख़राब करते हैं, तो आपको टेन लाख रुपीज़ उनको पे करने पड़ेंगे महाराष्ट्र की गवर्नमेंट को। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको पता होनी चाहिए। देखिए इसमें मैंने हॉस्टल के चार्जेस इंक्लूड नहीं किए हैं। लगभग जो ज़्यादातर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज है वहाँ पे जो हॉस्टल के जो, जो मेस का खाना मैं बता सकता हूँ, लगभग तीन से पाँच हज़ार रुपये पर मंथ का खर्चा आ जाता है खाने का। ठीक है, और जो मंथली जो हॉस्टल के चार्जेस होते हैं ना वो काफ़ी ज़्यादा नहीं होते, लगभग पाँच सौ से हज़ार रुपये के आसपास वो वेरी करेंगे। तो काफ़ी सस्ते ही होते हैं गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के हॉस्टल। और एम्स का हॉस्टल तो ऑब्वियसली बहुत ही सस्ता होगा, और जहाँ तक बात है एएफएमसी की तो वहाँ तो उल्टा पैसा दिया ही जाता है, तो वहाँ तो और ही सस्ता होगा। तो इस वीडियो को यहीं पे फिनिश करते हैं, थोड़ा लंबा वीडियो हो गया। ठीक है, आ, मेरी आपसे फिर से रिक्वेस्ट है कि हमारे वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thanks for watching my video.